तो लेट्स प्ले दा गेम हिटमेन 3 अगेन मैं हूँ टफ तो खेलते हैं मिशन को आगे बढ़ाते हुए हिटमेन 1 की स्टोरी अल्मोस्ट कम्प्लीट होई थी तो आप खेलेंगे हिटमेन 2 का पहला मिशन इसका नाम है नाइट कॉल तो करते हैं इस मिशन को स्टार्ट इंट्रेक्टिव प्रिजेंट मिया ऑुटार्ट इस्टे लिएम पाल्ट को आगे बटत्ते हैं घ्रुट्रे अज़ेट थांटिजें अने. और मैं हैं इस्टेट आगेट्स एमेशन गे बड़ाते हैं प्रिवद्ट्यों इसेपस्स, प्रोविदन्ट वा सब्साथा है प्रवंत सल्ट точाहु फिले हैं कि अचले डिमा ही उने सजूर दो कि 오 lugAL प्रही प्रॉचल वरते हिते हैं अही हिन्लिक अशरिंस्ट थे प्रहीं करते हैं थे त bạn अशSoim compartir प्रोविदन्ग काले हैं तो यहाँ पर Hitman 1 जो की हमने इससे पहले सारे मिशन करे थे उसकी एक छोटा ब्रीव बताया गया कि हमारा करेक्टर जो की Agent 47 है वो डाइना के साथ मिलके ICA नाम से एक assassination company है उसे रन करते हैं और हम लोगों को जो भी contract मिलेते वो एक shadow client के थुरू मिलेते और हमने जितने भी लोगों को मारा वो providence जो की एक दूसरी organization है उनके लोगों को हमने maximum मारा था तो यहाँ पर scene ऐसा है कि providence का जो head है उसने हमसे कहा है कि अगर हम shadow client को मार दें तो उनको in return agent 47 की पूरे बच्पन की मतलब क्या story है वो कहां से आया यह सब हमें पता चल जाएगा तो इसी के लिए अभी हम लोग मौजूद है न्यूजिलेंड में एक बीच के किनारे तो देखते हैं क्या है आगे scene इस प्रिष्ट देखते हैं तो यहां पर mission कुछ इस तरह से के shadow client के बारे में हमें थोड़ी information गेदर करनी है तो उसकी एक lieutenant है Alma Ray तो Alma Ray के हम लोग घर के पास आए है यह सामने घर है यह Alma Ray का है तो हम यहां पर शायद इसके अंदर जाके थोड़ी shadow client के बारे में information गेदर करेंगी ताकि हम shadow client से path जल से जल पहुच सके और से kill कर सके तो अभी तो इस घर में यहां मुझे लग रहा है कोई भी नहीं है अभी जल से जल अंदर चलते हैं और देखते हैं क्या है situation अंदर shadow client के बारे में हमें कुछ information मिल भी पाएगी के नहीं है तो खिड़की से घुच जाते हैं कि मुझे लग ना इस computer में कुछ मिलेगा तो computer तो open हो नहीं रहा तो हमें शायद कोई pen drive या कुछ इस तरीखे से मिलेगा जिससे computer में एक्सेस मिल पाएगा है तो हमें pen drive form में कोई की मिली है शाद वो लगा के मिलेगा हमें एक्सेस अब एक्षाब अप्लेगा अप्लेगा अप्लेख अप्लेग याज़ कोई विडियो लुट अप्लेगा अपलोड़ का अप्लेगा रहा है hm nothing on the shadow client or the other cells no names, no aliases I doubt she even knows whom she's working for wait, here's something a message from Robert Knox of Kronstadt Industries and by the sound of it he's a Providence operative a defector well, well, well client won't like this one bit and you can't wait to tell him they're back multiple hostiles I see them, damn Okay, we've got all we're going to get Go to stage 247 Eliminate Raynard, and preferably Without raising suspicion One step ahead of the Shadow Client for once Let's keep it that way I thought this night would never end What a snobfest And I even missed out on the action I'm sorry you had to endure all that Free champagne and cello music Orson What can I say? You really took one for the team Well, I say stick to what you know So, Shadow Client I didn't get anything on the laptop But there was a person Robert Knox His message was sent to Eliminate Raynard So, this is a weird thing And now It's Orson Target down Well done 47 Now get off the property I lost him I lost you Get off Get off Go को तो एल्मरे हो गई खतम और हम लोगों को निकलना यहां से जल्द से जल्द अल्मरे शेड़ क्लाइट की ल्यूटेरंट थी अब आधर ए respe lol recorded लेना है मुझे लग यह मिशन होता है कॉपलीट यहां पर हमें सिर्फ यह पता चला कि कुछ प्रोविडेंस के लोग भी शेड़ो क्लाइंट के साथ मिले हुए हैं जैसे की रोबर्ट नॉक्स तो देखते हैं आगे स्टोरी कैसे रहती है बस अभी हम लोग यहां से बहुत शांती से निकल जाएं अगर हम लोगों थोड़ी भी जल्द बाजी करी तो मिशन फेल हो जाएगा बहुत आराम से हम लोग को यहां से निकलना है आप लोग भी बताओ यार कि आपको यह वाली प्लेलिस कैसी लग रही है मुझे तो परस्टली काफी मज़ा रहा है क्योंकि जो भी गेम्स वैसे होते हैं जिसमें एक स्टोरी रहती है कहानी रहती है जस्ट के हिट अंड रन वो मुशन अब वो गेम मुझे खास तोर पे काफी सही लगते है आप लोग कमेंट में बताईए कि अगर आप किसी और गेम की प्लेलिस्ट या फिर किसी और गेम का पूरा गेम प्ले देखना चाहते हैं तो मैं वो भी जरूर बनाऊंगा और हो सके तो प्लीज डू सब्सक्राइब टू माइच चैनल टफ गेमिंग और एक थमसब मिल जाए तो मोटिवेशन भी मिल जाएगी The Mirks have discovered your boat 47 they're on high alert not coming the beach for intruders proceed with caution तो थोड़ी सी अजीब बात में इस मिशन में यह कौँगा कि वैसे तो दूसरे मिशन होते हैं जब मिशन कंप्लीट होयता है तो काफी एक्जिट दिखाते हैं लेकिन इसमें सिंगल एक्जिट है इसलिए हमें एक्जिट तक पहुचने में थोड़ी सी परिशानी हो रही है लेकिन हम लोग पहुच जाएंगे तो जहां पर बोट है वहां पर तीन बंदे खड़ें तो मैंने यह सोचा आए कि उनमें से जो एक बंदा जो हमारी तरफ देख रहा होगा उसे हम लोग मार देंगे और फिर वहां से हट जाएंगे और वो दोनों लोग जब हमें देखने आएंगे तो हम लोग जल्दी से बोट लेके फरार हो जाएंगे देखते हैं मेरी स्ट्रेटीजी काम करती है कि नहीं इसे जल्दी से ड्रैग कर लेते हैं और मैंने यार पहली बार ऐसा हुआ है कि इसमें कपड़े भी नहीं बदले पहली बार अब मैं कपड़े बदल लाओ इसकी बंदूख दूठा लेते हैं यहां परेयर मैं मारूंगा बीच वाले को क्योंकि वो हमारी तरफ देख रहा है और जब बाकी के दोनों बंदे हमारी तरफ आएंगे तो हम लेफ्ट से होते हुए जल्दी से बोट पर पहुचेंगे और हो जाएगा मिशन कम्प्लीट तो इसके आगे वाले मिशन को हम रखेंगे नेक्स वीडियो में और मैं बहुत जल्द नेक्स वीडियो भी अप्लोड करूँगा और पिछली वीडियो को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगा ऐसे सपोर्ट करते हैं लेकि यार फोड़ी लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो प्लीज डू सब्सक्राइब और मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन